Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो देखिए, हम सभी के पास पुराने कपड़े पड़े ही रहते हैं, या फिर जीन्स पैंट हो, या फिर कोई सा भी पुराना कपड़ा हो, बेडशीट हो, या फिर आप पुराने सोफा के कवर ले सकते हैं, कुछ भी आपके पास पुराना कपड़ा पड़ा हो। तो देखिए, मैंने तो इसमें पुरानी जीन्स का यूज किया है और देखिए कितने बढ़िया से हमारे मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो गए हैं। तो देखिए, आप इसको as a makeup kit use कर सकते हैं, as a lunch box use कर सकते हैं, तो ये आपकी मर्जी है। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है पुरानी जीन्स का। तो जीन्स की हालत आप देख सकते हैं बिल्कुल ख़राब है, क्योंकि तो देखिए नए कपड़ों का मैं यूज़ नहीं करती हूँ, जो बिल्कुल यूजलेस है, जो हम नहीं पहनते हैं उसी का मैं यूज़ करती हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हमारा कपड़ा नया है ना, पहनने लायक है, तो हम उसको किसी नीड, किसी को नीड है तो उसको हम दे सकते हैं, तो उसके काम आ जाएगा, तो वो बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए ये जीन्स की हालत बिल्कुल ही ख़राब हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए मैं जो नीचे वाला हिस्सा है ना वो हार्ड वाला था, वो मैंने निकाल दिया, और जो ऊपर वाला है साइड से जो होता है ये भी हार्ड होता है, तो इसको निकाल देंगे, लेकिन इसे हमें फेंकना नहीं है, तो ये हमारे यूज़ में आएगा। अब देखिए जो इस तरीके की जो पट्टी बनी रहती है ना, तो ये देखिए काफ़ी मजबूत होती है, तो इसे आपको नहीं फेंकना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे बिल्कुल किनारे से काट के निकाल दूंगी। और इसके ना दूसरी बात ये कि इसके रफ एंजेस भी नहीं निकलते हैं, तो जैसे कपड़ों के रफ एंजेस निकलते हैं तो इसके बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं, तो जो जीन्स वाला कपड़ा होता है। अब देखिए यहाँ से मैंने इसकी कटिंग कर ली है और इसको कटिंग करके ये वाला पार्ट मैं इसका हटा दूंगी। जो दूसरी साइड का है उसे भी आपको हटा देना है। और देखिए इस तरीके से इसे रख लेंगे, फेंकना इसे नहीं है। तो अब जो नीचे वाला कपड़ा है इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो नीचे का स्पेस होता है ये इसका बराबर होता है, तो इसी को मैंने ऊपर रखते हुए इसकी बराबर में कटिंग इस तरीके से रखते हुए बराबर कटिंग कर ली है। तो यहाँ पे जितना हमें कपड़ा चाहिए उतना मैं ले लूँगी। और देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं कट करेंगे क्योंकि दूसरा भी हमको यहाँ पे सामान बनाना है, ऑर्गेनाइजर बनाना है। तो यहाँ पे कपड़े की जो लंबाई है वो 18 इंच है और जो कपड़े की चौड़ाई है वो 14 इंच है। तो 18 बाई 14 का हमको ये पीस रेडी हमें करना है। तो यहाँ पे इसको रेडी करने के लिए मैं इसमें राइस बैग लगाऊंगी, तो आप राइस बैग, फॉर्म सीट, आटा बैग कुछ भी इसके अंदर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए राइस बैग को कट करना भी बहुत आसान है, नीचे वाली साइड से इसे कट कर लिया और साइड्स भी इसके यहाँ से काट लेंगे और जो हमारा कपड़ा है इसे रखेंगे और एक एक इंच या आधा आधा इंच बाहर एक्स्ट्रा राइस बैग रखते हुए तो इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद इसे चारों ओर से स्टिच करेंगे और आप इसको क्विल्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने इसको क्विल्ट कर लिया है, लंबी लंबी सिलाइयाँ इसमें लगा ली है और चारों ओर से सिलाइयाँ लगा के रेडी कर लिया है। अब जो यहाँ पे एक्स्ट्रा पार्ट है इसकी कर लेंगे कटिंग, जो हमने एक्स्ट्रा रखा हुआ था। तो यहाँ पे देखिए इसकी कटिंग भी मैंने कर ली है। अब देखिए हमें क्या करना है, अब हमें इसमें जिप लगानी है। तो जो कम वाला साइड है तो वहाँ से हमें इसमें जिप लगानी है 14 इंच वाले साइड से। अब देखिए जिप को इस तरीके से रखेंगे खोल के, उल्टी साइड को रखना है, कपड़ा सीधी साइड को है। और देखिए इस तरीके से स्टिच किया है। अब एक कपड़ा चाहिए लाइनिंग के लिए। अब देखिए सेम मेजरमेंट का मैंने एक कपड़ा और ले लिया है। तो इस तरीके से रखते हुए कपड़ा थोड़ा सा बड़ा है, इसकी हम कटिंग कर लेंगे बाद में। तो इस तरीके से रखते हुए हमने जहाँ पे अपनी चेन स्टिच की है वहीं पे ये भी स्टिच कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से इसे स्टिच करने के बाद जो एक्स्ट्रा हमारा कपड़ा है उसकी कर लेंगे कटिंग। तो यहाँ पे देखिए इसकी कटिंग करके निकाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसे हम सीधा करेंगे। तो देखिए, सीधी साइड को करते हुए अब हम यहाँ पे लगाएँगे टॉप स्टिच। तो इस तरीके से चेन के ऊपर टॉप स्टिच भी लगा लिया है। तो इससे अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ ये रेडी हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए, हमें करना है रनर इंसर्ट। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से इसे करते हुए इसके अंदर हम रनर इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, हमारा रनर इंसर्ट हो गया है। अब हम इसे करेंगे इस तरीके से हमें करना है और हमें ऊपर चेन की साइड से नीचे को पकड़ना है और बराबर में करते हुए यहाँ पे सेंटर पॉइंट निकालना है। तो दोनों साइड से सेंटर पॉइंट निकाल लेना है आपको। उसके बाद देखिए सेंटर पॉइंट निकालने के बाद इसे हम इस तरीके से करेंगे और इसे करेंगे उल्टा। तो यहाँ पे देखिए मैंने कर लिया है इसे उल्टा। अब जहाँ पे हमने सेंटर पॉइंट निकाला था चेन को उसी के ऊपर रखेंगे और देखिए यहीं पे हमें इसे पिनअप कर लेना है। आप पिनअप भी कर सकते हैं और इसके ऊपर हमें करनी है सिलाई। अब देखिए सिलाई लगाने से पहले हमें यहाँ पे हैंडल लगाना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो इसका हैंडल लगाना है तो आप पहले पिनअप करके रख लीजिए। तो हैंडल बनाने के लिए देखिए मैंने जीन्स में से एक कपड़ा और कट कर लिया है। तो कपड़ा कट करने के बाद यहाँ पे हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है और एक स्ट्रैप बना लेना है। तो स्ट्रैप की जो लंबाई देखिए मैंने कितनी रखी हुई है, तो यहाँ पे मैंने ट्वेल्व इंच रखी हुई है जो स्ट्रैप की लंबाई है और एक स्ट्रैप और लगाएँगे, उसकी लंबाई मैंने रखी हुई है, बताती हूँ जब अभी लगाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से रखते हुए हमें स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से दूसरा स्टेप लगाना है, इसकी सिक्स इंच मैंने यहाँ पे लंबाई रखी हुई है। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी हम यहाँ पे स्टेप लगा लेंगे, तो दोनों को दो, दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे यहाँ पे। तो ये देखिए स्टिच कर लेते हैं। यहाँ पे स्टिच करने के बाद मैंने देखिए यहाँ पे हमें अब लगानी है रफ एंजेस कवर करने के लिए पाइपिंग लगानी है। तो देखिए एक पट्टियाँ मैंने कट कर ली है और दोनों साइड से स्टिच करने के बाद पट्टियों को दूसरी साइड को पलटेंगे और दूसरी साइड से भी इन्हें स्टिच कर लेते हैं और बढ़िया सही से रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टिच कर लिया है। अब हमें देखिए इस तरीके से बीच में से पकड़ना है और जो इसके कॉर्नर्स है ना उन्हें निकालना है बाहर। तो चारों कॉर्नर्स, चार साइड से हमें चारों कॉर्नर्स को बाहर निकालना है। ये देखिए, तो ये देखिए चेन हमारी ऊपर वाली साइड को आ गई है क्योंकि इसे बीच में से पकड़ा हुआ था। अब देखिए अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे करनी है मार्किंग। तो मार्किंग करने के लिए चेन वाली साइड से मैंने 4.5 इंच पे लिया है और जो दूसरी वाली साइड है वहीं से लिया है 3 इंच पे। तो 4.5 एक साइड लिया है चेन वाली साइड और दूसरी साइड 3 इंच लिया है। अब देखिए हमारी बिल्कुल टेढ़ी लाइन आपको दिखाई देगी। अब आपको यहीं पे इसकी करनी है कटिंग। तो चारों कोनों में पहले आपको मार्किंग कर लेनी है इसी तरीके से, जैसे एक कोने पे की है ऐसे ही चारों कोनों पे आपको मार्किंग करनी है। चेन वाली साइड से आपको 4.5 इंच पे करनी है और जो दूसरा वाला साइड है वहाँ से 3 इंच पे करनी है। तो ध्यान ये रखिएगा कि यहाँ पे चेन वाली साइड हमको ज़्यादा कटिंग करनी है, ज़्यादा पहले मार्किंग करनी है, उसके बाद हमें इसे स्टिच करेंगे फिर कटिंग करेंगे। तो देखिए चारों कोनों पे मैं यहाँ पे इसी तरीके से मार्क लगा लूँगी, जैसे हमने एक साइड लगाया था वैसे ही चारों साइड से हम इस पे मार्किंग कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, बहुत ईजी है इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र बनाना और देखिए घर पे पुराने कपड़ों से ही मैंने बना के तैयार कर सकती हूँ। मैंने स्टिच भी कर लिया है और यहाँ पे कटिंग भी करके रेडी कर लिया। अब जो इनके रफ एंजेस हैं, इन्हें कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे पाइपिंग भी लगा लिया है और देखिए अब हम इसे कर लेते हैं सीधा। तो ये देखिए सीधा इसको करना है और जो इसके कॉर्नर्स हैं, इन्हें अच्छे तरीके से आपको बाहर निकालना है। तो पूरे कॉर्नर्स को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से बाहर निकाल लीजिए, तभी ये फिनिशिंग के साथ रेडी दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो है किट बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप इसको as a makeup kit use कर सकते हैं तो फिर या फिर आप इसको स्टेशनरी के लिए यूज़ कर सकते हैं, सेविंग का कोई सामान रख सकते हैं। तो देखिए मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर है और आपने देखा ना कि सिर्फ़ पुरानी जीन्स से हमने इसे बना के तैयार किया हुआ है और जो हमारा जीन्स वाला कपड़ा था ना, काफ़ी मज़बूत होते हैं, डेनिम के जो कपड़े होते हैं और ये सुंदर भी बहुत लगते हैं। तो देखिए बनने के बाद आप बता ही नहीं सकते कि हमने ये पुरानी जीन्स से बनाया हुआ है। तो कितने इजी तरीके से बन गया तो पाँच से दस मिनट में ही ये बन के तैयार हो जाता है। तो अगर आपको, देखिए मुझे तो वीडियो बनाना था तो मुझे थोड़ा सा इसमें टाइम लग जाता है, लेकिन अगर आप बना रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए बढ़िया सा हमारा बन के तैयार हो गया। जो दूसरा हमारा जीन्स का जो बचा कपड़ा था इसका भी हम यूज़ कर लेते हैं। तो दूसरा जो इसका एक साइड का तो हमने इसका बाजू जो है यूज़ कर लिया, पैर वाला जो है लेग, और दूसरा भी हम इसका यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद देखिए जैसे हमने दूसरी वाली पट्टी निकाली थी ना, ऐसे ही निकाल लिया और इस तरीके से इसे रखते हुए बराबर में कर लिया है। अब हमें कितना कपड़ा चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ और इसको मैं पहले सीधा कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे सीधा किया हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पे हमें कपड़े को कर लेना है सीधा बढ़िया सा। तो आप एक बार बना के देखिए इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र पुराने कपड़े से, पुरानी जीन्स से, तो आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत ही यूज़फुल आपके जो घर में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यूज़ होंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कपड़ा कटिंग किया है और कपड़ा ना मेरा थोड़ा सा छोटा पड़ गया था तो मुझे कपड़ा यहाँ से और कटिंग करना पड़ा है और मैंने यहाँ से जॉइंट कर लिया है कपड़े को। अब देखिए जो इसकी लंबाई और चौड़ाई है वो है thirteen by twenty six inch की। तो चलिए कपड़ा हमारा मेजर हो गया। अब हमें यहाँ पे राइस बैग चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हमें सेम मेज़रमेंट को रखते हुए राइस बैग को रखना है और इसके ऊपर जो हमारा कपड़ा है उसे रखेंगे और इसकी कर लेंगे यहाँ पे कटिंग। तो इस तरीके से मैंने देखिए इसे रखा हुआ है और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें एक लाइनिंग का पीस भी चाहिए होगा। तो देखिए हमें तीनों पीस को रखते हुए लाइनिंग नीचे अंदर वाली साइड से रखेंगे और जो राइस बैग है उसे बीच में रखेंगे और इसे कर लेंगे क्विल्ट। तो देखिए यहाँ पे हमारा राइस बैग कट हो गया, तो इसे हम तीनों पीस को क्विल्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्विल्ट कर लिया है, चारों ओर से सिलाई लगा ली है। तो आप लंबी लंबी सिलाइयाँ भी लगा सकते हैं। लाइनिंग के लिए मैंने नॉन नॉन वोन की जो हमारे पास शॉपिंग बैग आते हैं उसी को मैंने यूज़ किया हुआ है।
अब यहाँ पे देखिए हमें कोई से भी साइड एक साइड ले लीजिए आप, सेवन इंच पे मार्किंग करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने सेवन इंच पे इस तरीके से मार्किंग की है और यहाँ पे मार्किंग को करने के बाद आपको लाइन ड्रॉ करनी है और यहाँ पे इसकी कर लेनी है कटिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेवन इंच यहाँ से कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से बनाना बहुत ही ईजी है और इतने ईजी वे में मैंने आपको बताया हुआ है और अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सेवन इंच मैंने कटिंग कर लिया है, इसे हम अलग साइड रख देंगे जो सेवन इंच वाला है। अब देखिए जो दूसरा वाला साइड है इसे हमें तीन इंच पे कटिंग करना है लंबाई वाली साइड में। अब यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करना शुरू किया है। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे मार्किंग कर लेनी है और मार्किंग करने के बाद इसकी करेंगे कटिंग। तो यहाँ पे देखिए हमें इसकी कटिंग कर ली है। अब हमें यहाँ पे जिप अटैच करना है तो कपड़े की सीधी साइड है और जिप को उल्टी साइड को रखते हुए यहाँ पे इसको स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे स्टिच करेंगे और देखिए फिर ऊपर वाला पीस भी स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये स्टिच कर लिया। अब हमें यहाँ पे प्रेस स्टिच लगाना है तो इस तरीके से इसे पलटेंगे और पलटते हुए यहाँ पे हमें प्रेस स्टिच लगा लेना है। तो यहाँ पे हमारा प्रेस स्टिच भी लग के रेडी हो गया है। अब जो दूसरा वाला पीस था उसे हम इसके ऊपर रखेंगे और इसे करेंगे स्टिच। यहाँ पे स्टिच करने के बाद इसमें भी हमें प्रेस स्टिच लगा के तैयार कर लेना है। तो हमारा रेडी हो गया है। तो अब हमें इसके अंदर करना है रनर इंसर्ट। तो हमें यहाँ पे फ्रेंड्स इसके अंदर हमें रनर रनर इंसर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही ईजी तरीके से हमारा रनर जो है इसके अंदर इंसर्ट हो जाता है। तो हमारा रनर इंसर्ट हो गया। तो अब देखिए जो सेवन इंच वाला पीस हमने कट किया था उसे लेंगे और इसे स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद हमें इसमें टॉप स्टिच लगाना है। तो देखिए इसे इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेना है। तो हमारा यहाँ पे टॉप स्टिच लग गया है। अब हमें देखिए जो दूसरी साइड वाला है इसे भी स्टिच करना है। इस तरीके से इसे रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। अब देखिए अगर आपका भी इक्वल ना हो तो आप इसे इक्वल कर लीजिए। यहाँ पे देखिए हमारा स्टिच लगा लेंगे और अब आप इसको इसमें टॉप स्टिच लगाना है तो इस तरीके से खोलते हुए लाएँगे और यहाँ पे टॉप स्टिच लगाएँगे या आप रफ एंजिस कवर करने के लिए पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लिया है। अब आपको जो हमारा सेवन इंच हमने पीस इसमें रेडी किया था, स्टिच कर लिया है। अब इसको देखिए इस तरीके से पकड़ना है आपको और यहाँ पे सेंटर पॉइंट निकालना है। तो यहाँ पे देखिए चारों साइड से आपको सेंटर पॉइंट निकालना है। अब देखिए इस तरीके से आप, मैं तो नोचेस लगा रही हूँ, आप चौक से भी मार्किंग करके सेंटर पॉइंट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको चारों साइड से सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है। तो देखिए मेरा यहाँ पे सेंटर पॉइंट लग गया है। अब हमें देखिए जो हमने नोचेस लगाए हुए थे उसे हमें आपस में मिलाना है कट्स को। और देखिए इस तरीके से चारों साइड से, दोनों साइड से मैंने इसे मिला लिया है। अब देखिए मिलाते हुए हमें इसे करना है स्टिच। स्टिच करने के बाद हम इसे पाइपिंग लगाएँगे। अब यहाँ पे जो नॉन वून का जो शॉपिंग बैग होते हैं उसी को मैंने यूज किया है पाइपिंग के लिए भी। तो यहाँ पे मेरा पाइपिंग लगा के फिनिश हो गया है। अब हमें देखिए यहाँ पे क्या करना है, कॉर्नर्स इसके कटिंग करने हैं। तो यहाँ पे टू बाई टू का कॉर्नर्स में यहाँ पे कटिंग करूंगी और देखिए एक बॉक्स बना लेंगे टू बाई टू का और इसकी कर लेंगे कटिंग। तो कटिंग करने के बाद एक साइड हम इसकी कटिंग करेंगे और जो हमने कटिंग किया पार्ट है इसी को हम चारों साइड्स में रख के इसी को रखते हुए इसी से इसकी चारों साइड की कटिंग कर लेंगे। चारों कॉर्नर्स को हमें कटिंग कर लेना है। मैंने कटिंग कर लिया है। अब देखिए मैंने यहाँ पे स्ट्रैप एक रेडी किया हुआ है। तो देखिए जो स्ट्रैप हम की लंबाई और चौड़ाई है वो कितनी है वो मैं आपको बता देती हूँ। जो स्ट्रैप की लंबाई मैंने ली हुई है फिफ्टीन इंच है और चौड़ाई चौड़ाई इसकी 1.5 इंच है। तो फ्रेंड्स आपको स्टिच करना है चेन वाली साइड से, जहाँ पे हमने जिप लगाया हुआ है ना उस वाली साइड से स्टिच करना है। और कॉर्नर्स में देखिए इस तरीके से आपको इसको अंदर फिक्स करना है और यहाँ पे इसे कॉर्नर को स्टिच कर देंगे। तो स्टिच कर लिया। अब जो दूसरा वाला कॉर्नर है दूसरी साइड का, वहाँ से बाहर निकालेंगे और इसे इस तरीके से पकड़ते हुए स्टिच कर लेंगे। तो आपको चारों कॉर्नर्स इसके बाद स्टिच कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कॉर्नर्स कर लिए, अब दो नीचे वाले भी मैंने कर लिए हैं। अब इन्हें आप पाइपिंग लगा के फिनिश कर लीजिए। अब देखिए हमारा ये तैयार हो गया है। तो इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए अब इसको हम जो जिप की साइड से मैंने इसे खोल लिया है, कॉर्नर्स को अच्छे तरीके से बाहर निकाल लीजिए। और देखिए हैंडल हमारा यहाँ पे बन के तैयार हो गया। आप इसको इस तरीके से भी स्टिच कर सकते हैं। यहाँ पे एक एक इंच का एक साइड और देखिए एक साइड स्टिच करेंगे, दूसरी साइड करके ऐसे भी हैंडल इसका बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैं अभी आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको अच्छे से इसके कॉर्नर्स को बाहर निकाल लेती हूँ। और आप हमारा देखिए बढ़िया सा मेकअप किट आप इसको एज ए यूज कर सकते हैं या फिर लंच बॉक्स इसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया सा हमारा ये बन के तैयार हो गया। आप बता ही नहीं सकते कि आपने ये पुरानी जीन्स से बनाया हुआ है। तो फ्रेंड्स आप इसमें लंच बॉक्स अगर इसको आप यूज करेंगे ना तो इसमें आपका खाना बिल्कुल भी बाहर नहीं गिरेगा, क्योंकि इसमें हमने अंदर से राइस बैग लगाया हुआ है और दूसरा जो कपड़ा है हमारा जीन्स का डेनिम वाला जो कपड़ा होता है काफ़ी मजबूत होता है, तो इसमें बिल्कुल भी आपकी लीकेज इधर उधर नहीं आने वाली है, बाहर नहीं आएगी। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा और कितना ईजी वे में हमने इसे बनाया हुआ है। तो फ्रेंड्स पुरानी जीन्स को यूज़ करने का बहुत ही अच्छा तरीका मैंने आज आपके साथ शेयर किया है। तो दो ऑर्गेनाइजर हमने बना के तैयार किए हुए हैं, तो काफ़ी यूज़फुल है, मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइजर है। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने नियर और डियर में शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, take care.